नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट असलामलेकूम नई सुभा इंडिपेंडन्ट लिविंग प्रोग्राम के किचन हैक्स के साथ मैं हो ना दिया फ्रेश सैलेड चना चाट या दई बड़े इन तमाम चीजों में कच्चे प्यास का इस्तमाल किया जाता है और अमूमन प्यास की करवाहट को दूर करने के लिए प्यास पर नमक लगा कर रखना या प्यास को कुछ देर के लिए सिर्के में डिप करके रखा जाता है नमक लगाने से प्यास की करवाहट तो दूर हो जाती है लेकिन प्यास का क्रवाहट भी खत्म हो जाता है और ऐसे ही सिर्के में डिप रखने से प्यास में सिर्के का टेस्ट भी एड़ हो जाता है तो ये तमाम हैक्स छोड़ें और आज शेयर किये जाने वाला है कि समाल करें ताकि प्यास का टेस्ट और क्रंच भी बाकी रहे और करवाहट भी दूर हो जाए प्यास को काट कर एक बोल में शामिल करें और इसमें इतना पानी डालें कि प्यास दिप हो जाएं अब ये बोल दो से तीन घेंटे के लिए फ्रिज में रखतें और अगर आपके पास टाइम ज्यादा नहीं है तो आप कमज कम 15 मिनिट के लिए प्यास को फ्रिजर में रख सकते हैं इस सिंपल से हैक से ना सिर्फ प्यास की करवाहट दूर हो जाएगी बलके प्यास का टेस्ट और क्रंच भी बाकी रहेगा सो ये तो था आज का सिंपल सा हैक तिल नेक्स टाइम अल्लाह निगे बान ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए